हे दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे, आपके प्लांट्स भी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए एक कैक्टस लेके आई हूँ, Mammillaria cactus. Cactus low maintenance वाला प्लांट है। इसको आप लगा के छोड़ दीजिए, इसको ना तो ज़्यादा देख रेख चाहिए, ना इसको कुछ और कुछ चाहिए, इतना फर्टिलाइज़र या खाद भी नहीं चाहिए। बस हाँ, दो तीन महीने में एक बार रिपोर्टिंग कर दीजिए तो ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। देखिए कितना सुंदर है। ये देखिए, इसमें कांटे कांटे होते हैं, पर ये दिखने में बहुत सुंदर, बहुत ब्यूटीफुल होता है। देखिए ये एक ही पौधा है जो अलग-अलग गमलों में लगाया हुआ है, लेकिन इसका चेंज देखिए, कहीं पे ये मैरून दिखता है, कहीं कहीं बिल्कुल ग्रीन दिखता है, कांटे भी झुके हुए हैं। ये देखिए कितने सुंदर है। मैं नर्सरी चलाती हूँ, मैं कैक्टस, सकुलेंट, इंडोर, आउटडोर सारे प्लांट रखती रखती हूँ। अगर आपको इनमें से कोई भी प्लांट अच्छा लगता है तो आप मुझे ऑर्डर कर सकते हैं, मैं आप तक आपको आपका प्लांट पहुंचा सकती हूँ। देखिए ये कितना सुंदर है। <clears throat> सॉरी, आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। ये देखिए, ये अब मैंने सारे एक साथ एक अच्छे से कर लिया। मैं हर पौधे को लेके एक छोटा सा वीडियो बना के आपको डालती हूँ और जानकारी देती हूँ कि कैसे इसका ध्यान रखें। इसका कैक्टस का ध्यान आपको सिर्फ ला के छोड़ दीजिए, खाद पानी कुछ नहीं चाहिए, अपने आप ये चलता रहेगा। और पूरी धूप में रखिए, और धूप में रखेंगे तो देखिए इतना सुंदर फ्लावर आएगा इसके, इतना सुंदर फ्लावर आता है। और फ्लावर इसमें मई मंथ में, अप्रैल लास्ट और मई और जून पूरा इसमें फ्लावरिंग होती रहती है। फ्लावर बहुत सुंदर आता है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पे तो इस प्लांट से ज़्यादा बड़ा फ्लावर है इसके पास, और अभी इसमें बढ़ाई हुई है, अभी सब में बढ़ाई हुई है। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.